दोस्तों, जिम्बाबे के खिलाफ शानदार प्रदर्शन करने के बावजूद, रुदुराज गाइकवाड को भारतिय टीम में श्री लंका टूर के लिए शामिल नहीं किया गया था। ऐसे में अब रुदुराज को एक बड़ी जिम्मेदारी मिली है। दरसल केदार जाधाओ के रेटाइमेंट के बाद रुदुराज गाइकवाड को रंजी ट्रोफी के अगले सीजन के लिए महरास्त ने अपना कैप्टन बनाया है। आपको बता दें, रूतुराज गायकवाट पिछले रंजी ट्रोफी के सीजन में इंजरी की वज़े से बाहर थे और केवल एक मैच ही खेल सके थे ऐसे में अब केदार जाधों के रिटार्मेंट के बाद रूतुराज गायकवाट को ये जिम्मेदारी सौपी गई है